पश्रिम बंगाल के उत्तर 24 परगना जिले में रविवार 27 अगस्त की सुबह एक पठाका फैक्टरी में विस्फोट हो गया इसमें कम से कम आठ लोगों के मारिजानी की सूशना है और कई अन्य लोग घायल हो गया है पुलिस ने बताया है कि विस्फोट सुबह करीब 10 बजे उस समय हुआ जब कालकाता से लगबग 30 किलोमीटर उत्तर में इस्थित दत्तो पुकुर्थानश शेक्तर में नीलगंश के मोशपोल इलाके में कई लोग पठाका फैक्टरी में काम कर रहे थे पुलिस अधिकारी ने बताया कि अब तक 600 मिले हैं विसपोर्ट में कई अन्य लोग घायल भी हुए हैं उन्होंने बताया कि घायलों को नजदीकी अस्पताल में भरती कराया गया है इससे पहले मैं में पूर्वी मेदिनी पुर्जिली के एगरा में एक अवैद पठाका फैक्टरी में ऐसा ही विसपोर्ट हुआ था जिसमें कम से कम 12 लोगों की मौत हो गई थी सूत्र बता रहे हैं कि अब तक 8 लोगों की मौत की सूचना है मृतकों की संक्या और बढ़ सकती है दस से अधीक लोग घायल है जिनका अस्पताल में इलाज चल रहा है दत्व पुकर थाना अंतरगत नीलगंज फाड़ी के नीलगंज ग्राम पंचायत इलागा के मोशपोल पश्रिम पाड़ा में विसपोर्ट हुआ है विसपोर्ट के बाद इट सिमेंट से बना मकान पूरी तरह ध्वस्थ हो गया खबर मिलते ही दमकल वाहनों को घटनास्थल पर आग मुझाने के लिए भेजा गया यह अभी बताय जा रहा है कि विसपोर्ट की तीवर्टा का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि मकान में काम कर रहे लोगों के शव घटनास्थल से 50 और 100 मीटर की दूरी तक मिले यह लोग पूरी तरह से जल जोके थे दमकल विभाग का मानना है कि मलबे के अंदर अभी भी कई शव दबे हो सकते है पुखुर पुली नाम है पुए हो ज़े जिले जाने अमाद एकन कार खात्डो मुंतरी रोतिन गोश उनियों जानता हुँआ पार मासे 65 ता गोड़ हाप्त निये जेतो शुद उनियन नान आमाद एकन पार मासे 65 ता गानी तो आमाद एकन गाद एकन जेला पड शोपुआ उनियोन एककस्ता चाला ठोकानी तो एखाने ।कर एकने एकने पड़ी जान पड़ी तो राख्तो तो एकने आसे पासे ंणन शुद एकन्न बड़ी तो पारी कुद के जार पले अजकी कोज़'m पुलिस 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 इससे पहले दत्तो पुकर धाना की पुलिस घटनास्थल पर पहुँची तो ग्रामिनों ने उनका जम कर विरोध किया पुलिस की गाड़ी में तोड़ फोर भी की ग्रामिनों का आरोप है कि पूरे इलाके में खुले आम अवैद पटाकी की फैक्ट्रिया चल रही है पुलिस उनके खिलाब कोई कारवाई नहीं करती प्रभात कबर के लिए उत्तर 24 परगना से मनोरंजन सेंग के रिपोर्ट प्रभातकबर.com विश्वास वही रफदार नहीं